हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। BPSSC ने Bihar daroga के उन्नीस तथा Sergeant के 215 पोस्ट के लिए आज फाइनल रूप से सलेक्शन लेटर जारी कर दिया है। आप Official website से अपना सलेक्शन लेटर जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा और उसे सुरक्षित भी रखिएगा। और 1 अगस्त से लेकर 20 अगस्त के बीच ऑफिस में जाकर वहाँ पर वेरिफिकेशन भी आप लोगों को कराना है। सभी प्रक्रिया मैं आपको बताऊंगा। ये पहले मैं आपको बता दूं कि आप Official website पर आइएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Bihar Public Subordinate Service Commission. यहाँ पर आने के बाद देखिएगा कि 19/7/2022 के डेट में ही लिंक दे दिया गया था और आज लिंक एक्टिव हो चुका है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका ये ऐसे खुल कर आ गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे खुल कर आएगा। इसमें अपना मोबाइल नंबर और डीओबी मतलब डेट ऑफ बर्थ डालकर देख सकते हैं या registration number date of birth डालकर देख सकते हैं। और फिर अंत में आपको कैप्चा यहाँ पर डालना होगा, सबमिट करना होगा, ठीक। फिर उसके बाद क्या करना होगा कि अपना जैसे ही ये कीजिएगा ऐसे ही आपको सलेक्शन लेटर डाउनलोड होकर आ जाएगा। और उसमें दिया हुआ है, देखिए मैं पढ़कर आपको बता देता हूँ, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन संख्या जीरो तीन दो हज़ार बीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक पद की रिक्तियों के विरुद्ध अंतिम रूप से चयनित किए जाने के संबंध में और उक्त विषय के संबंध में सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हज़ार बीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक मीन्स की पुलिस सब इंस्पेक्टर के पद की रिक्तियों के विरुद्ध अंतिम रूप से आपका चयन किया गया है। तो इनको, इनको दरोगा के रूप में चयन किया गया है, इसलिए यहाँ पर पुलिस सब इंस्पेक्टर लिखा हुआ है। और जिनको Sergeant के रूप में चयन किया गया होगा उनका Sergeant लिखता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिएगा कि तदनुसार आप पुलिस महानिदेशक Bihar पटना के कार्यालय में दिनांक 1 अगस्त 2022 से लेकर 20 अगस्त 2022 के बीच में चयन पत्र के साथ अग्रतर कार्रवाई हेतु निश्चित रूप से उपस्थित होकर अपना योगदान दें, ठीक। तो ये जो डेट दिया गया है उसी डेट में जाना है। अभी आपके पास समय है, थोड़ा घूम लीजिए, जहाँ घूमने का मन है, जो काम करने का मन है वो कर लीजिए। जो डॉक्यूमेंट्स है, मान लीजिए कि अगर डॉक्यूमेंट सजा कर रख ले रहिएगा, क्योंकि 1 अगस्त से लेकर 20 अगस्त के बीच वो भी चेक हो सकता है, ठीक। और कोशिश यही रहेगा शुरू में ना जाने के लिए, बीच में जाइए अच्छे से, टेंशन मत लीजिए। और ये ज़रूर इस काम में आपको जाना पड़ेगा, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत होने लगता है, ठीक। तो 1 अगस्त से लेकर 20 अगस्त के बीच में आपको जाना है, ठीक। अब हम बात करते हैं, इन्हीं का सिलेक्शन हुआ है, आप सभी लोग जानते होंगे। पिछले दिनों ये आप अपना बताए थे स्ट्रेटजी भी और बताए थे इंपॉर्टेंट टॉपिक, टॉपिक भी, और भी आगे के वीडियो आते रहेगा कि कौन से कौन सब्जेक्ट में कौन महत्वपूर्ण टॉपिक है। अभी कुछ बिजी हो जाने के कारण ये नहीं डाल पा रहे वीडियो, ठीक। तो सेल्फ स्टडी से ही इन्होंने अपना एग्ज़ाम निकाला है, ये पहले भी बता चुके हैं। और सेल्फ स्टडी से पिछले बार भी अच्छा स्कोर के साथ इन्होंने एग्ज़ाम निकाला था, लेकिन पिछले बार फिजिकल में नहीं होने के कारण इनका रिजल्ट नहीं हुआ। इस बार भी फिजिकल में बहुत कम समय मिला हुआ था और इनका एनटीपीसी का भी एग्ज़ाम था, तो उसका भी तैयारी करना था। फिर भी ये फिजिकल की तैयारी एक डेढ़ महीने में कर कर अपना फाइनल रूप से मेरिट लिस्ट में स्थान बना लिए, ठीक। और ऐसे ही आप लोग भी तैयारी कर कर नए स्टूडेंट अपना स्थान बना सकते हैं। ऐसा नहीं है, काफ़ी लोग ये अफवाह फैला रहे हैं कि भर्ती जो है वो नहीं आएगा, नहीं आएगा। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि भर्ती आने वाला है, और हो सकता है कि कुछ दिनों तक लेट हो जाए ये, जब तक भर्ती प्रक्रिया पूरा नहीं हो जाता। कहने का मतलब इनका भर्ती प्रक्रिया पूरा करने की ज्वाइनिंग कराना, ज्वाइनिंग कराना ही अंतिम रूप से भर्ती प्रक्रिया पूरा होना होता है, जैसे उनको सेंटर पर भेज देना, ठीक। तो आप जान रहे हैं कि अभी भी अभी भी सेंटर खाली नहीं है, ज्वाइनिंग जहाँ पर अभी ट्रेनिंग चल रहा है पिछले वाला भर्ती का, फाइनल उनका परेड होकर जब तक खाली नहीं होता तब तक इन लोगों को भेजा नहीं जाएगा। इससे पहले हो सकता है कि इन सभी अभ्यर्थी जो भी आपको सिलेक्ट हुए हैं इनको डिस्ट्रिक्ट पुलिस में अलग अलग मतलब जगह पर अलॉट कर दिया जाए, क्योंकि कुछ ऑफिशियल काम वहाँ पर होता है जैसे, और वहाँ पर ये ऑफिशियल काम कुछ कुछ करेंगे, सीखेंगे। इस इसी अंतराल सीखना होता है कि कैसे एफ I R लिखा जाता है या कुछ भी सीखने का मिलता है, ठीक। तो ऐसा पिछले बार भी देखा गया था, पिछले बार वाले जो दरोगा का भर्ती हुआ था उसमें भी ऐसा आपको देखने को मिला था 2017 वाले में, 2019 वाले में, और इस बार भी मुझे लगता है ऐसा ही आपको होगा, क्योंकि ट्रेनिंग सेंटर अभी नहीं खाली है तो फिर इसमें बीच में मेडिकल भी होना है, फाइनल आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उस समय जो होता है आपको जैसे आपके ही डिस्ट्रिक्ट में भेजा जाता है एसपी के पास, वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। ये सभी प्रक्रिया आपको होगा और कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए मुझे लगता है। अब अब फाइनल रूप से आपका ये फाइनल सलेक्शन लेटर है, अब आप पूर्ण रूप से बोल सकते हैं कि हम दरोगा हैं, मतलब कि दरोगा में सिलेक्शन हो गया है, ये आप पूर्ण रूप से बोल सकते हैं, क्योंकि ये आपको फाइनल सलेक्शन लेटर मिल चुका है और इसे अपने Official website से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक। नए अभ्यर्थी को मैं बार बार सजेस्ट करता हूं कि अपने तैयारी में अभी से जुटे रहिएगा, ये मत सोचिएगा कि आपको ज़्यादा समय मिलने वाला है, कभी भी जब भी भर्ती आएगा बहुत जल्दी प्रक्रिया के अंतर्गत आपका पीटी और मेंस भी लिया जाएगा, ठीक। तो अभी से लगे रहिएगा, जिस तरह से कंपटीशन बढ़ रहा है, लाखों अभ्यर्थी नए नए जुट रहे हैं और इस कारण से देखिएगा कि मेरिट लिस्ट भी काफ़ी ज़्यादा जा रहा है, तो मेरिट लिस्ट में स्थान बनाना है तो पीटी में साथ साथ मेंस में भी इतना अच्छा स्कोर करके आए कि फिजिकल देने के बाद ये ना लगे कि मैं बाहर हो सकता हूँ, ठीक। तो ये ज़रूर रखना है। अभी तो सामने आपका पीटी का एग्जाम, पीटी पर ही आपको ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि जब भी भर्ती आएगा पीटी ही होता है, उसमें पहले बीस गुना में अपना स्थान बनाइएगा और उसके बाद फिर आठ गुना में अपना स्थान बनाना होगा फिजिकल के लिए, ठीक। तो ये जानकारी देना था, अभी जो भी नहीं देखें जल्दी से देख लीजिए और आप बताइए कि किस में आपका सिलेक्शन हुआ है, Sergeant में हुआ है कि दरोगा में हुआ है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और सेल्फ स्टडी से ही इन्होंने एग्जाम निकाला है, आप भी सेल्फ स्टडी से निकाल सकते हैं और समय समय पर गाइड भी हम लोग के द्वारा आप लोगों को किया जाएगा, ठीक। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।